तो अधिक्स्षे लेक्षा में भात किया था सम्य कॉमन प्रैक्टििसेश और संद क्या होता है अधिक्षा लाइकंग कर यानि इथिकल लाइकंग हमारे इंडिया में स्कॉप होता है। इस वीडियो में जानेंगे, इसके बाद एक और वीडियो आएगे, उसके बाद से मॉड्यूल सेकेंड इस्टार्ट करने वाले है, सहरे पहरे देखते हैं, इथिकल हैकर्स, इथिकल हैकर्स की जरूरत क्या है, क्यों जरूरत है क्योंकि लगज़कर हर 3.5 सेकेंड, बतलत कि मान सकते हैं कि एक दो सेकेंड में कोई न कोई एक अटैक परफॉर्म किया जाता है, और बेखें, एवरेज कॉस्ट अब डेटा ब्रीच के कॉस्ट ही लगभग 500 मिलियन थी, काफी ज़्यादा अमान परता है, उसी को बचाने के लिए, प्रिच का क्या मतलब होता है, कि मान अब बात करते हैं, नीड अफे चुकर आएकर, अब बात करते हैं, नीड अफे चुकर आएकर, देखिए, इथिकल हैकर्स होते हैं, क्या करने के लिए, हमारी चीज़े मनी वेष्ट हो यह यह न, गवर्मेंट की या कंपनी की, उस मनी को प्रोटेक्ट करने के लिए, कि डेटा बिचिंग में उनका कहीं पैसा न बढ़बाद हो, और क्या करते हैं, कि हमने में बॉक्स ज जो होते हैं, इंस्यूर्स, सेक्यूर्टी और कंपनी, पुरी कंपनी के सेक्यूर्टी की जिमेदारी लेते हैं, कि आप किसे कंपनी में कुछ भी गलग नहीं होगा, जब तक हम लोग हैं, तक तक कुछ भी गलग नहीं होगा, इस चीज़ के लिए हमारा एक बहुत बहुतर की यहां परेंगे के सिस्टम जन जाएंगे। इनके लाइर का लॉस होगा, सिस्थम होगा, हाटिक का लॉस होगा, कबिनेट का लॉस होगा, Motherboard का लॉस होगा अगर यह सारे अगर दस भी सिस्टम जनते हैं तो कम से कम भी अगर अच्छी खासी कंपनी है तो जाहिब सी बात है यह i3, i3 तो यूज़ करेगी नहीं i7 प्रोसेस्टर होगा इस तरी के भी चीज़ों हो तो लगभर मान के चली कम से कम की बात किया गया है तो 10 सिस्टम में हो जाने भी आप तीज़े आरहम से से सेफ लिड ब्राउसर कर पाते हैं तो सिर्फ एकल है स्क्रिप्षण की वज़े से यह आप साइबर स्पेस में इतना सेफ और क्लीन इंवार्मेंट पाते हैं रूरू पाते है निकि चीजों को से इंड कर सकते हैं जैसे वाट्टसप इंक्रिप्शन नहीं देता तो क्या होता कि आपके बीच में कुई अगर मैसेज पकड़ता तो वो बीच में निकाल लेता लेकिन जब तक इसमें ऐसा इंक्रिप्शन है कि यहां से बेजिए तो इंक्रिप्ट हो जाएगा इसमें पकड़ लेता है तो उसको डिक्रिप्ट नहीं कर पाता है ऐसी सेट्ड अभी वाट्टब में डेए इंबिन उसमें लिखा होता है कि वाट्टब भी आपका मैसेज नहीं बढ़ सकते है तो यह काफी जादा हमको safe environment प्रोवाइड होते हैं इतिकल हैकर्स की बज़े से हम बात करते हैं career option दिखें लगभग करेंट्री जो है चार लाट से भी जादा जॉब्स 223 में ethical hacker की required है लेकिन इतनी हमारे पास person ही नहीं जो job को fulfill कर पाया और लगभग हम average as a fresher बात करें तो average ल per month salary है इंडिया में इतिकल हैकर्स की लेकिन आपको मैंने अभी यह बाता है तो इतिकल हैकर्स की हमारे इंडिया में फोड़ी बहुत क्या अच्छी खासी कमी है लगभग चार लाट पोस्ट काफी होती है यह पोस्ट पर लिए अगर इतिकल हैकर या फिर हैकर है तो आप हम करने बसीक्त में काफीन काफीन है और अगर अनले छीक्टी की बात करूंगा की व्यव्य बदूद काइसे पैसा में हैं 3-3.4 LPA लगभर कमान के चलिए 20-25 आपको परमन्द दे रही है अगर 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 ऐसा फ्रेसर जोएं होते हैं तो HCL भी वह इंजो है 3.4-3.6 LPA दो यह फ्रेसर की बात करना है एक्स्पिरियंस की बात नहीं करना है इसी जिनोट रखिएगा अगर यह आप UST Global की बात करते हैं तो वो भी 3.8-4 LPA दो अगर ऐसे बहुत सारी कम दिया हैं जो सेक्योर्टी को लोग़े काफी ज़्यादा कंसर्न नहीं जब उन कंपनियों में जो पैकेजेज होते हैं वो काफी ज़्यादा वैरी करते हैं और यह सारे पैकेज जो मैंने आपको दिखा यह तो सिर्फ अभी इनीशियल फेस्टा है कि आपको ऐसे इनीशियली अगर इथिकल हैकर जोईन होते हैं तो आपको कितना मिलेगा अगर हम आगे बात करेंगे कि देखें इंडिया में अलग-अलग आपको फ्राइल की कितने कितने हैकर को विकला मिलता तो यह देखें अगर आपको आइटे इन इंट्राइस्ट्रॉक्चर एवरेज जो है यह देखें आपको इतना से सुरू हो कि अगर आप ऐसा इतिकर हैकर ताम कर रहे है और आइटे एन इंट्राइस्ट्रॉक्चर में यह मिनिमाम पॉस्टिंग होती है आपकी जो 600 रुपे से लेके आपको 2.5 million तक मिल सकता है ऐसा नहीं कि आपको 600 सिर्फ यह हम दिखाने के लिए डेटा लाया है आपकी 600 रुपे मिलना है 300 रुपे मिलना है यह नहीं यह एक इस तरीटेस होता है कि आप एक कंपनी में बग फांड करिए या कुछ करिए उसमें होना चाहिए तो इस हिसाब से आप काफी जारा कमा सकते हैं कि देखिए यहीं आपसर रुपे अपको यह वीडियो समय में आई होगी है अगले लेक्षर में बात करने वाले होंगे कुछ सर्टिफिकेशन की जो सर्टिफिकेशन लेकि आप अपना केरियर ही स्टार्ट कर सकते हो और नेक्स लेक्षर में कुछ जनरल टर्मेलोजित की बात कर लेंगे तो कि जो हम रिगुलर यूज कर रहे होंगे ताकि आपको चीजे अगर पाता होंगे तभी हम आप इस चीजे में बेगुलर यूज करूंगा तो आपको समें डावट रोगा इसलिए मैं पहले चीजे क्लियर कर दोंगा कि इस टर्मनलोजिका मतलब चाहां और आप तो आपको वीडियो समाः में आई होंगे अगर समें में आई है तो वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेरे और अगर आपको कोई वीडियो ईटना है तो हमारी कमेंट बॉक्स में तो शीए गाव बटा रोगों को. ठाइट अटिक्यों